Hi guys, welcome back to my channel और स्वागत है आपका मेरे और एक नए वीडियो में। आज का वीडियो एक सप्लीमेंट रिव्यू वीडियो है, जहां पे मैं आपके लिए लाया हूं एक honest review in2 whey protein का। इस वीडियो को देखने से आपको पता चल सकता है कि in2 whey protein सच में अच्छा है कि नहीं, और साथ में इस प्रोटीन का प्राइस, इसका इफेक्टिवनेस, इसका टेस्ट, इसका पैकेजिंग, इन सभी चीजों के बारे में मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। स्टार्ट करते हैं बस एक इंट्रो के बाद। Hi guys, welcome back. So सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं इस whey protein के नेचर के बारे में। सो, ये जो in2 whey protein है ये एक concentrate प्रोटीन है, मतलब आपको इसमें प्रोटीन के साथ थोड़ा सा कार्ब्स और फैट्स भी मिलता है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि इसका पैकेजिंग कैसा है। सो, जैसे कि आपने देखा इसका पैकेजिंग बहुत ही अच्छा था। सो, पैकेजिंग में मैं इसको दूंगा नाइन अपॉन टेन। तो अभी चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसके प्रोटीन कंटेंट के ऊपर। सो, इसका जो एक स्कूप है उसका मेजरमेंट है 31 ग्राम, मतलब 31 ग्राम का एक स्कूप होता है जहां पे आपको मिलता है 25.5 ग्राम तक प्रोटीन। सो, एक बहुत ही अच्छा परसेंटेज है प्रोटीन का। सो प्रोटीन कंटेंट में मैं इसको दूंगा एट अपॉन टेन। अब जो सेकंड पॉइंट है वो है टेक्सचर। सो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि इस प्रोटीन पाउडर का टेक्सचर कैसा है, सच में इसमें लम्स फॉर्म हो रहे हैं कि नहीं। सो, जैसे कि आपने देखा इसका जो टेक्सचर है बहुत ही फाइन टेक्सचर है, बिल्कुल भी लम्स वगैरह नहीं है। सो टेक्सचर में मैं इसको दूंगा नाइन अपॉन टेन।
अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है इंग्रेडिएंट्स। सो जैसे कि आपको पता है ये कंसंट्रेट whey protein है, सो ऑब्वियसली आपको 100% रॉ whey protein तो नहीं मिलेगा इसमें। इसमें आपको प्रोटीन के साथ मिल जाता है कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स, साथ में इसका जो इंग्रेडिएंट्स है उसमें थोड़ा सा इमल्सिफायर भी ऐड किया हुआ है आपके टेस्ट के लिए। शुगर इसमें बिल्कुल जीरो है, सो जो एडेड फ्लेवर्ड शुगर है वो आपको नहीं मिलेगा इसमें, लेकिन जैसा मैंने बताया कि इसमें एडेड इमल्सिफायर है टेस्ट के लिए। सो इंग्रेडिएंट्स की तरफ से मैं इसको दूंगा सेवन अपॉन टेन। सो अभी बढ़ते हैं जो नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है किसी भी whey protein के लिए, वो है मिक्सेबिलिटी। अगर एक प्रोडक्ट सही से मिक्स नहीं हो रहा है मतलब वो एक अच्छा क्वालिटी का whey protein बिल्कुल नहीं है। तो चलिए हम लोग देख-, देखते हैं कि ये प्रोडक्ट का मिक्सेबिलिटी कैसा है। सो, जैसे कि आपने देखा इसका जो मिक्सेबिलिटी है बहुत ही अच्छा है, अच्छे से मिक्स हो गया है। बस मैंने एक मिनट तक इसको शेक किया है, बहुत ही फाइन टेक्सचर से मिक्स हो चुका है और कोई भी लम्स फॉर्म नहीं हो रहा है। सो मिक्सेबिलिटी में मैं इसको दूंगा नाइन अपॉन टेन। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है टेस्ट। टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है whey protein के लिए, क्योंकि अगर आपका whey protein tasty नहीं है तो हो सकता है कि आप उसको लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कंटिन्यू ना कर सके। सो मैं अपने एक्सपीरियंस से बोलता हूँ, टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है, आप इसको डेफिनेटली कंज्यूम कर सकते हैं। अभी बात यह है कि टेस्ट ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। जो, जो whey protein मुझे शायद टेस्टी लग रहा हो वो आपको टेस्टी नहीं भी लग सकता है। सो मेरे हिसाब से मैं टेस्ट का रैंक दे रहा हूँ, टेस्ट में मैं इसको दे रहा हूँ एट अपॉन टेन। सो अभी हम आ चुके हैं इस रिव्यू का जो final and most important point है वो है results. किसी भी whey protein का रिजल्ट्स ही सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो ये डिसाइड करता है कि whey protein कैसा है। सो, मैं पर्सनली एक महीना इसको यूज करने के बाद ये रिव्यू वीडियो बना रहा हूं। आज जो मैं शूट कर रहा हूं अब तक मैंने एक महीना इस प्रोडक्ट को यूज किया है और मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहा हूं कि इसका जो रिजल्ट्स है ये बहुत ही अच्छा है। मैंने दूसरे भी कंसंट्रेट प्रोटीन को यूज किया है बट कंपेयर टू देम इसका रिजल्ट मुझे थोड़ा सा बेटर लगा है। बट आपको ये तो जरूर पता है कि आपका जो फिजिक का रिजल्ट है, जो आपका वर्कआउट का रिजल्ट है, वो सिर्फ एक whey protein डिसाइड नहीं करता है। आपका सारा दिन का डाइट कैसा है वो भी बहुत ही ज्यादा मैटर करता है। सो मैं ये मानता हूं कि मैं अपना डाइट को भी सही से ले रहा था, साथ में इस whey protein को भी मैं सिस्टमेटिक वे में कंज्यूम कर रहा था, तो इसलिए मुझे एक महीने में इसका जो अच्छा रिजल्ट है वो देखने को मिला और जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सो ओवरऑल जो इफेक्टिवनेस है, जो रिजल्ट्स है, उसमें मैं इसको देने वाला हूं नाइन अपॉन टेन। तो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि ओवरऑल टोटल पॉइंट्स में से कितना पॉइंट मैं इसको दे रहा हूं। सो आप भी अपने हिसाब से जज कर सकते हैं कि ये whey protein एक्चुअली कैसा है। सो दैट्स इट गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने जिम पार्टनर्स के साथ, सबके साथ शेयर कीजिए ताकि उन तक भी इस प्रोटीन का इंफॉर्मेशन पहुंच सके। मेरे चैनल पे ऐसे ढेर सारे रिव्यूज आपको मिलेंगे, आपको वर्कआउट और डाइट के ऊपर बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, साथ में फिटनेस ब्लॉग्स भी मिलेंगे। अगर आपको इंटरेस्ट है ऐसे वीडियोस में तो आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी जरूर क्लिक कीजिए ताकि फ्यूचर में जब भी मैं ऐसे वीडियोस लाऊं तो आपको भी वीडियो मिस ना करे। अगर आपका कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे कुछ भी क्वेश्चन कर सकते हैं, साथ में मुझे Instagram में भी फॉलो कर सकते हैं। वहां पे मैं रेगुलर ऐसे fitness tips and tricks share करता रहता हूं, तो make sure you follow me on Instagram ताकि कोई भी शॉर्टकट आपसे मिस ना हो। तो बहुत ही जल्द मैं और एक ऐसा वीडियो लाने वाला हूं। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।